तो चलिए आज बनाते हैं बहुत ही टेस्टी समर में पीने वाला बदाम सीक जो कि हम सभी का फेवरिट होता है तो इसे हम आज एक बहुत ही यूनिक और एकड़म अलग तरीकी से बनाने वाले हैं इसके लिए मैंने आपर ये बदाम ले लिए हैं 15-20 इसे हमने गरम पानी में अच्छी तरह से सोख होने के लिए छोड़ दिया था जब ये अच्छी तरह से सोख हो जाएं तब हम इनके छिलके निकाल देंगे आप चाहे तो इनने रात भर भी सोख करके रख सकते हैं तब ये अपने आप ही छिलके छोड़ देंगे अगर आपको जल्दी या इंस्टिंट बनाना हो तो आप इसी तरह से गरम पानी में इने छिल लाएं गरम पानी में इनके छिलके सॉफट हो जाते हैं और हमें इस तरह से इनको छिल देना है देखे तो इसी तरह से अमने बाकी बदाम को भी छिल देना है अब यहां पर एक कडाई में हमने लिया है एक कप दूद। दूद का अच्छी तरह से बॉइल कर लेना है, आप अपनी कॉंटिटी के हिसाप से दूद जादा या कम कर सकते हैं, थोड़ा बहुत आप इस पानी भी डालना चाहे then, तो डाल सकते हैं, अब इसे अच्छी तरह से हम बॉइल कर लेंगे, दूद को बालने के बाद ही हम इसमें आगे का प्रोस्स करेंगे दूद हमारा काफी अची तरह से बॉयल हो चुका है तो अब हम इसमें डाल देंगे चीनी तो अपने टेस्ट के हिसाब से आप इसमें सुगर डाल दें तो मैं यहाँ पर 2-3 चमच के लगभग ले रही हूं इ अब इसके साथ में हम राल देंगे गरम तो जो रही हम दाल है कॉन फ्लार एक छोटी चममच याने गर की चममच अम चे तक यहां पार कस्टरट पौडर कर सकते तरह से के जड़ शड़ मनें टेड़नेके लिए लगभक हल्दी टालेंगे जिसे किसमें राये आप यहाँ पर केसर के इस्तमाल भी कर सकते हैं तो यहाँ पर बेसिक सी चीजों का हम इस्तमाल कर रहे हैं जो घर में रखी हुई होती है आप हल्दी और कॉन फ्लार की जग़ा कस्टेड पॉडर के इस्तमाल कर सकते हैं यह देखिए हमारा मिक्षर जो है विगदम रेडी हो चुका है अब दूद हमारा अची तरह से मिक्स हो गया है चीनी के साथ में अची तरह से उबाला चुका है तो अब हमने जो यह मिक्षर बना कर रखा था यह सारा ही हमसी डाल देंगे तो मैंने सारा हिसाब से ही डाला था आप चाहे तो corn flour बाद में भी add कर सकते हैं सिर्फ बदाम और दूद को ही पीस ले यह देखिए बहुत ही बड़ी हैं जैसे कि हम custard powder डाल का इसका color लाते हैं बिल्कुल उसी तरह से इसका color हो जाएगा आप चाहे तो इसमें essence वगरा भी add करना चाहें तो कर सकते हैं यह दूद पीने में healthy और बहुत ही tasty लगता है सभी को बहुत ही पसंद आता है क्योंकि एक तो यह इसमें बड़ाम का flavor है जो कि बहुत ही benefit होता है health के लिए हमारे healthy भी बहुत ही जदा immunity boost करती है और दूद तो बहुत ही फायदेमन होता ही है तो इस तरह का milk आप बच्चों को बना कर दीजिए market में मिलने वाले milk में ना जाने क्या chemical डाले होते हैं तो आप इस तरह से घर पर ही बना कर त्यार करें अब जो बचा हुआ mixture था उसमें थोड़ा सा दूड डाल कर उसको भी mix कर लेंगे जैसे कि चारा ही चीज अच्छी तरह से हम इसको इसको इस्तेमाल कर लें कोई भी चीज बिल्कुल भी वेस्टिज ना जाए तो देखी काफी सारा इसमें mixture था अब इसमें काफी बढ़ियां उबाल आ रहा है तो हमें इसी तरह से उबाल आने देना है क्योंकि हमने इसमें जो corn flour डाला है वो अच्छी तरह से कोख हो जाना चाहिए जब यह अच्छी तरह से कोख हो जाता है तब आप इसे ठंडा कर लें फ्रिज में रख दे और जब आपका मन करें तो आप इसे enjoy करें सभी को बहुत पसंद आने वाला है जटपट से बन कर तयार हो जाता है यह यह देखें बहुत इबढ़िया उबाल आ चुका है अब हमने गैस का फ्रेम कर दिया है बन थोड़ा बहुत आप इसे अभी और कोख करना चाहते हैं तो कर लें जब यह ठंडा हो जाए तब ही हम इसे serve करेंगे अब हमारा बदाम से बहुत ही अच्छी तरह से ठंडा हो गया है तो आप इसे आप ग्लास में डाल दें थोड़े से उपर से कत्रन टूटी टूटी या फिर ड्राइफ फूर्स लगा दें यह देखें बहुत ही टेस्टी यम्मी हेल्दी और घर में बना हुआ हमारा बदाम से एक बनकर तयार हो चुका है आयोग कि आपको मेरी आज की टेस्टी सी रेसिपी पसंद आई होगी पसंद आयो तो वीडियो को लाइक से अर सबस्क्राइब करना ना भूले फ्रेंड्स और फैमिली में भी शियर करें मैं मिलती हूं नेक्स लिडियो में थेंक्यू थेंक् प्रेस करना ना भूले जिसे साई नोट दे किसन आपको मेरे सबसे पहले मिले